करता हूं जिन्होंने आज सड़क पर आकर शासन के इन आदेशों का और इस विवार इस रवईये के खिलाथ उन्होंने हमारे अंदोने में आखे हैं मीडिया के लोगों से में यही कहना चाहता हूं कि हालात इन साथ साल में कितने दिगड़ गए हैं यह सीमाई की रिपोर्ट भी आप देख ली थे जहां पौने ग्यारा लाग मीडिया में लोग सेवा कर रहे थे नौपनी कर रहे थे घड़कर केवन वहने तीन लाग लोग ले रहे गए हैं याने की लगभग साथ से आथ लाग लोग मीडिया में ही विरोज्यार होते हैं हाग दूजने भी शेत्रों की दो बात छोड़ दी थे चोटे और मंध्यम उद्यों समाफ्ट हो रहे हैं किसानों का जो के यह जो कानून लाया गया है कोई किसान संगत्धन से चल्चा नहीं अभी खात के भाव लगबं 30 प्रतिशक उन्होंने बढ़ा दिए लेकिन प्रशी उपज के भाव घट रहे हैं कारेंट के आड़ी सोयाभीन की मसल आ रही है ऐसे भी तो फसल बहुत खराब हुई है उप्सान काभी हुआ है लेकिन जब फसल आ रही है तो फिर सोयाभीन का तेल इंपोर्ट करने की आवशक्ता थी कि उससे उन्होंने इंपोर्ट डूटी कम कर दी इंपोर्ट डूटी कम करने से वह भुवताओं का रहते मिलेगी और उन व्यापारियों को जो आयात कर रहे हैं और जो आयात के नाम पर उनको पैसा कमाने का अफसर दिया जा रहा यह सब बात जोड़ जाती हैं नरेन मोदिंगी ने वादा किया तब 2022 तक हम किसानों का क्याम दनी डबल करते हैं जनाब डबल करना छोड़ दीजिए जो उन्हें की हालात से बहुत बिगड़ते चले जाए और दस महीने हो गए उससे ज़्यादा हो गए पंजाब, हर्याना, वेस्टन, युक्विर, बुरे देश के कई लोग बहां नौनों दस-दस महीने से दर्ना दे रहे हैं और रशासन बुरे तरीके से बेड़ भाव का व्यवाद कर रहा है अभी इंदोर की मस्तिन लेरी दे जिन के उपर साधारन पकरन है उन्हें जिला बदर किया जाए जो आदितन अपराधी है उपर 307, लूट, कट्टा, अनेक जो आपराध दर्न है उन पर कोई कारवाई नहीं हो रही है और उनके उनकी हिल्मत इतनी बड़ी हुई है कि तेत्र मंत्री के गले में सोने की चेन वीवों लोग पैनाते हैं जो आत्तन अपराधी है जिनकी उपर अनेक मुकत में चले हुई का जेडियू भाजपा के कोईलेशन में समझाते की सरकार बिहार में और दिल्ली में चल रही है लेकिन बिटीज कुमार जी परस्टनली प्रधान मंत्री से अनुरोद करने गए कि कास्ट इस सेंसस होना चाहिए जो की कॉंग्रेस की रिजीम में तैह हुआ था जो हजार कि जारा में अब दूसरे दिन ही एकटेमिट जब सुप्रीम कोर्ण ने दिया सरकार ने तो साफ मना कर दिया कि हम किसी जी तोर पर गास्ट इस सेंसस नहीं कराएंगे ये नितिश कुमार जी के का जो था उस पर एक बहुत बड़ी प्रतिक्रिया मरें मोदी जी जी तेन सरकार ने की है और उनकी समान को तुगरा कर साफ तोर पर नितिश कुमार जी के प्रतिश्टा को आगार होना सौभाविक है लेकिन नितिश कुमार जी पतानी किन कार्णों सिंद्र डवे हुए है कि इस अवमानना को भी वे स्विकार कर रहे हैं पुरे देश भर में इस अब को बता रहें पर पंजाब में हाई दिख लीजिए तो तभी सीएम स्तीफा दे दे दिया आज सिदू ने सिपा दे दिया वहीं तो कॉंगरेस के सिद्धी अच्छी है उसके बाद भी सीएम का जाना पिर सिदू का जाना ये किस तरह के संकेते बाकी राज़ बीजे भी चेंज करती है तो मास्टर स्ट्रोग, मास्टर स्ट्रोग, और कॉंडे स्ट्रोग करती है तो अमें बस्ता, यहीं तो फर्क है आप लोगा।